MECHANICAL VITAMIN में, जहाँ पर आज हम वापस से csir descriptive के वीडियो 4 पर पहुँच चुके हैं। बच्चों के काफ़ी अच्छे रिस्पांस आ रहे हैं, एसेज में काफ़ी इम्प्रूवमेंट देखा गया है। Congratulations to all those persons जिनके essay में बहुत ज़्यादा सुधार आया है। एंड वंस अगेन ये वीडियो जो है ये वापस से दो ऐसे टॉपिक है, educational reforms and quality of education और साथ में जुडिशियल रिफॉर्म। अगर आप लोगों को कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी क्वेरीज है, तो आप मुझे इस नंबर पे व्हाट्सअप करके मुझसे पूछ सकते हैं, ठीक है। और अगर आप मेरे न्यू चैनल से जुड़े हैं, अगर ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ एंड में आप सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। एक रिक्वेस्ट है आप सबसे, जितने भी स्टूडेंट्स हैं, लास्ट में जब आप वीडियो देख लें, अगर आप समझ चुके हैं कि ऐसे में क्या करना है, तो just leave a like on this particular video. It gives me a signal that you have understood what to, uh, what you have to write, क्या आपको लिखना है और क्या आपको नहीं लिखना है, किस तरीके से आपको अप्रोच करना है, आपको वो चीज़ समझ में आई है या नहीं आई है। तो इसके लिए प्लीज़ मेक श्योर करिएगा कि एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, ठीक है। Now this is a part of paid batch. अगर पेड बैच से जुड़ना चाहते हैं तो एंड में, वीडियो के एंड में मैं, अ, उसके बारे में बताता हूँ, तो मेक श्योर करिए वीडियो पूरा ज़रूर देखिएगा, ठीक है। चलिए, तो देखिए, पहले मैं ऐसे में कूदने के पहले मैं कुछ बातें आप लोगों को letter और precis के बारे में बता दूँ, ठीक है, ताकि बहुत बच्चे जो गलतियाँ कर रहे हैं उसमें वो गलतियाँ ना करें। Letter में आपको हमेशा फ्रॉम स्टार्टिंग टू एंड आपको हमेशा लेफ्ट मार्जिन पे रहना है, चाहे वो letter इनफॉर्मल हो चाहे वो letter फॉर्मल हो, आपको लेफ्ट मार्जिन पर ही रुकना है, ठीक है। तो यहाँ पर जो बच्चे लिखते हैं योर, अ, योर सिंसियरली या समथिंग, उसको वापस से लेफ्ट मार्जिन पे मूव कर दिए। दूसरी बात, अगर letter में आपका नाम नहीं दे रखा है, आपका एड्रेस नहीं दे रखा है, सो आपको क्या लिखना है, आपको लिखना है A B C X Y Z district या एक्स वाई जेड विलेज, जो भी हो, ठीक है, एक्स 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 ऐसे करके आपको छोड़ना है। आपको अपना नाम नहीं लिखना, आपको कोई ऐसा एड्रेस नहीं लिखना है, ठीक है। सिमिलर वे में आपको, अ, अगर क्योंकि, अ, मान लीजिए जनरल मैनेजर को लिखना है या किसी, अ, बैंक के मैनेजर को लिखना है, सो, अ, सीधा का सीधा आप लिख सकते हैं to the branch manager X bank, ठीक है, और नीचे वापस से एक्स वाई जेड विलेज या एक्स वाई जेड सिटी, ऐसे करके आप लिख सकते हैं। सो, क्या है कि इसको पूरा का पूरा कॉन्टेक्स्ट क्या होना चाहिए, पूरा का पूरा कॉन्टेक्स्ट ये होता है कि क्योंकि क्वेश्चन में नहीं दे रखा है क्लियर तरीके से, तो आप लोगों को ऐसे ही अज्यूम करना पड़ता है। साथ में बहुत बच्चे गलती क्या करते हैं, फॉर्मल लेटर्स में जब आप नीचे योर सिंसियरली लिखते हैं, ठीक है, योर सिंसियरली लिखने के बाद, योर सिंसियरली लिखने के बाद आप लोगों को एक लाइन छोड़नी है, एक साइन करना है एंड then आपको अपना नाम लिखना होता है यहाँ पर, ठीक है।
ये तो हो गई letter की बात। Precis की बात करेंगे, precis में बहुत बच्चे सही कर रहे हैं, उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन you have to consider the word limit, you have to consider the word limit. Word limit को आप लोगों को कंसिडर करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि क्या हो रहा है कि अगर मान लीजिए 227 वर्ड का है और टू मतलब 600 वर्ड के अराउंड का है और 227 वर्ड्स में लिखना है, तो बहुत बच्चे क्या करते हैं 200 वर्ड्स तक ला करके छोड़ देते हैं। This also creates a very negative impact. हाँ ठीक है, 227 है तो आप 225, 223 पर छोड़ सकते हैं, लेकिन 200 बहुत ज़्यादा गैप नहीं रखना है। आपको वर्ड लिमिट के बहुत पास में रहना है, आपको वर्ड लिमिट क्रॉस नहीं करनी, वर्ड लिमिट के बहुत पास में रहना है। तो इन सब बातों का आप ज़रूर ध्यान में रखिएगा, ठीक है। आज का वीडियो बहुत शॉर्ट रहने वाला है, मैं सीधा आप लोगों को बता दूंगा कि क्या करना है। बहुत लोगों को डेटा ढूंढने में दिक्कत होती है, बहुत लोगों को प्रॉब्लम आती है, बहुत ज़्यादा डिफिकल्टी आती है। तो आप लोगों को करना क्या है, करना ये है, you have to write it down this in Google. आपको गूगल में डालिए कॉमा ट्वेंटी ट्वेंटी फोर लिख दीजिए, ठीक है, सॉरी फॉर दिस, 2024 लिख दीजिए और फिर upsc essay लिख दीजिए या न्यूज़ आर्टिकल लिख दीजिए। ये दोनों में से कोई एक चीज़ लिख करके गूगल पे आप सर्च करिए, आपको सारा का सारा डेटा मिल जाएगा। ऐसा आप हर एक के लिए कर सकते हैं, डेटा मिल जाएगा आपको हर एक जगह, एक सब कुछ एक ही पॉइंट एक ही जगह पर मिल जाएगा, तो आपको कहीं इधर उधर बार बार डेटा ढूंढने की ज़रूरत नहीं है। पहली चीज़ ध्यान में रखिएगा, जब वेबसाइट का नाम ऊपर लिखा रहता है उसके नीचे डेट लिखी रहती है, उस डेट पर आप ज़रूर फोकस करिएगा कि कब की पोस्टिंग है, मतलब कब ये इस आर्टिकल को पोस्ट किया गया था। कई बार क्या होता है 2024 लिखने के बावजूद भी क्या होता है 2022 की चीज़ें शो होती हैं। सो मेक श्योर करिए डेट उसका बहुत आसपास में हो, ज़्यादा पुराना आर्टिकल आप ना पिक करें, ठीक है। आप ऐसे हर टॉपिक के साथ कर सकते हैं जिससे आप लोग का टाइम बचेगा, you will be more efficient. और हाँ, एक बात और, बहुत बच्चे क्या करते हैं जब डेटा देखते हैं तो उनके मन में लालच आता है और वो सीधा का सीधा कॉपी पेस्ट करते हैं। Don't copy paste it in in your essay. पहले पूरे essay को पढ़िए, जो कंटेंट आपके दिमाग में रहा उस कंटेंट को आप रफ वर्क पे लिखिए। उसको रफ वर्क पे लिखने के बाद then start write your writing your essay. Copy paste मत करिए, कॉपी पेस्ट की वजह से आपका दिमाग जो होता है जिस तरीके से वर्क करना चाहिए उस तरीके से वर्क नहीं कर पाता है। सो क्या है, आप पूरा essay या पूरा आर्टिकल पढ़िए, पढ़ करके उसको समझिए, समझने के बाद उसको एक रफ वर्क में जो भी आपके दिमाग में जो भी बातें हैं उसमें रह गई हैं उसको लिखिए। थोड़े बहुत डेटा, थोड़े बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आप कॉपी कर सकते हैं, क्योंकि इतना नहीं रहता कि 5.4% या 4.4 समथिंग डिजिट्स वाले या रैंकिंग वाले याद नहीं रहते, उसको आप कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। अदर देन that आपको कुछ कॉपी पेस्ट नहीं करना है, सब कुछ आप रफ वर्क में पहले ढंग से लिखेंगे। ढंग से मतलब क्या, एक, एक रफ डिज़ाइन ड्रॉ करेंगे, उसके बाद आप अपना पूरी तरीके से ऐसे लिखेंगे। I hope आप लोगों को चीज़ें यहाँ तक समझ में आ गई होंगी। तो चलिए विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम आगे बढ़ते हैं। तो आज बात है education reforms and quality of education. Simple सा है, पहले हम लोग अब पूरा स्ट्रक्चर वाइज में ही है, मैंने स्ट्रक्चर वाइज अरेंज कर दिया कि आप लोग को क्या क्या लिखना है, क्या क्या उसमें कर सकते हैं। तो पहले कौन सा सिस्टम था इंडिया में? गुरुकुल सिस्टम था। तो स्टार्टिंग आप ऐसे की कर सकते हैं, गुरुकुल सिस्टम से कर सकते हैं, या एजुकेशन के इंपॉर्टेंस से कर सकते हैं, या कोई कोट्स लिख सकते हैं, कोई एक फेमस पर्सनालिटी द्वारा कोई कोट से स्टार्ट कर सकते हैं, ऐसे करके आप बिगिन कर सकते हैं, ठीक है। स्टेटस ऑफ एजुकेशन क्या रहा है, जो सेंसस लास्ट में 2011 में हुआ था उसके, उसके हिसाब से। पिरामिडल स्ट्रक्चर क्या है एजुकेशन सिस्टम का, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के तहत में कहाँ आता है, साथ में आपका इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में राइट टू एजुकेशन किस पे आता है। अगर आप लोगों को पता है इंडियन एजुकेशन में राइट टू एजुकेशन किस पे आता है, सॉरी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में राइट टू एजुकेशन कहाँ पर आता है, कमेंट इट डाउन, मैं देखूँ कितने लोगों को याद है कि कहीं कुछ भूल तो नहीं गए। So right to education act 2009, ठीक है, ये कौन सा आर्टिकल है आपको बता बताइए। जितने भी कमीशंस आए, जैसे कोठारी कमीशन हो गया, राधाकृष्णन कमीशन हो गया, Radhakrishnan commission, Kothari commission and Kasturi Rangan report, ये सारे के सारे आप लोगों को वापस से पढ़ने हैं, रिकलेक्ट करना है। क्योंकि बात क्या है, बात है ये एक सोशल मैटर है। सोशल मैटर में ज़रूरी नहीं कि आपको डायरेक्टली एजुकेशन से क्वेश्चन आ सकता है, एजु, एजुकेशन के अलावा बाकी भी पोर्शन से जहाँ से क्वेश्चंस बन सकते हैं। सो, ये सारे जो कमिटीज़, कमीशंस और रिपोर्ट्स रहते हैं, these are very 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 important, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Similarly Subramaniam T S I T S R Subrahmanyam की कमेटी रिपोर्ट क्या थी, और बाद में क्या नई एजुकेशन पॉलिसी में पॉजिटिव एस्पेक्ट क्या है, एन ई पी ट्वेंटी ट्वेंटी का पॉजिटिव एस्पेक्ट क्या है, उसका निगेटिव एस्पेक्ट क्या है, क्रिटिसिज्म उसका क्यों हो रहा है एंड ऑल, ठीक है। इंट्रोडक्शन में क्या, why education is, what is education क्या है, what is education, why is education so important, ठीक है, how and what India is facing, ऐसे करके आप कुछ लिख सकते हैं, या गुरुकुल सिस्टम या हिस्ट्री से आप बिगिन कर सकते हैं इंट्रोडक्शन में। बॉडी ऑफ द essay में जितने कमीशंस, जितने रिपोर्ट, ठीक है, और साथ में एनईपी के बारे में, उसके बाद गवर्नमेंट की जो जो इनिशिएटिव लिए वो सब के बारे में, ये सारी के सारे पोर्शन आप बॉडी ऑफ एसे में लिखेंगे। जैसे गवर्नमेंट इनिशिएटिव हायर एजुकेशन, राष्ट्रीय उच्च राष्ट्रीय उच्च शिक्षा अभियान 2013, हायर एजुकेशन कमीशन, फिर इंस्टीट्यूशन ऑफ एमिनेंस, ये सारा का सारा आपके सामने लिखा है। APAAR, gender parity, foreign education providers bill, quality of education, A S E R क्या होता है, गवर्नमेंट इनिशिएटिव क्या लिए गए, टीचर की ट्रेनिंग किस तरीके से होनी चाहिए, दीक्षा क्या है, ठीक है। और एक पुरानी डिबेट जो चलती रहती है कि private school versus public school, हाँ आप इसमें एक और चीज़ ऐड कर सकते हैं, एकलव्य स्कूल का प्रावधान जो गवर्नमेंट ने इनिशिएट किया ही है उसके बारे में और उसके इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के बारे में भी आप बात कर सकते हैं। साथ में if you want you can you can somehow correlate within within a line और टू लाइन कि आंगनबाड़ी एंड ऑल में या फिर मिड डे मील से किस तरीके से गांव के बच्चों को भी एजुकेशन में फ़ायदा मिला है या वहाँ पर भी बढ़ोतरी देखी गई है बच्चों के एनरोलमेंट की और बच्चों की शिक्षा की, ठीक है। Private school versus public school में क्या-क्या फ़र्क है और बाद में education quality upgradation equip inclusion programme क्या है उसके बारे में। कंक्लूजन में आप पूरी तरीके से लिख सकते हैं कि क्या हो चुका है। बहुत ध्यान में रखिए, बहुत बच्चे कंक्लूजन में बहुत गड़बड़ करते हैं। मैं वापस से कंक्लूजन में बता दूं, कंक्लूजन में आप बताएंगे कि एजुकेशन की इम्पोर्टेंस क्या है, ठीक है, इंडिया किस लेवल पर चल रहा है और उसको कितना चलने की ज़रूरत है, ठीक है, और इसको एजुकेशन लेवल को अचीव करने के लिए what will be the role of an individual, role of individual, ये सब चीज़ें कंक्लूजन में आप लिखोगे तो कंक्लूजन एक वेरी मतलब बहुत अच्छी तरीके से हो जाएगा। एक बात और मैं कहना चाहूँगा, बहुत बच्चे क्या करते हैं, बहुत बच्चे ये करते हैं कि वो सी-, सीधा का सीधा ऐसे एक, एक पैराग्राफ में उन्होंने रूसा के बारे में लिखा, दूसरे पैराग्राफ में H E, H E C I के बारे में, तीसरे पैराग्राफ में आई ओ ई के बारे में। लेकिन इससे घाटा ये है कि आप केवल facts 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 ऐसे बताते जा रहे हो। सो आपको ऐसा नहीं करना है। फैक्ट जब आप बताओ तो जो दूसरा फैक्ट जब आप बताओगे तो मेक श्योर करिए कि वो कोरिलेट करे। पहली चीज़ वो कोरिलेट करे। दूसरा, कोरिलेट करवाने के लिए भी आप लोगों को कुछ कुछ कनेक्टिंग वर्ड्स यूज़ करने पड़ेंगे ताकि फ्लो बना रहे। कनेक्टिंग वर्ड्स यूज़ करने पड़ेंगे। आप छोटे छोटे सेंटेंसेस लिख करके छोड़ देते थे, that government has done this, now आप दूसरी लाइन में government has done this in this particular field, बस, और उसके बाद फिर आप छोटे छोटे लाइन्स लिख करके आप उसको ख़त्म करते हो। तो ऐसे में ऐसा भी नहीं कि बहुत ज़्यादा डेटा होना चाहिए, meaningful data, meaningful sentences and connecting data with connecting sentences and connecting keywords, इन सब बातों का बहुत ज़्यादा अच्छी तरीके से ध्यान में रखिए, ठीक है। टू द पॉइंट रहे, ज़्यादा भी डेटा रखने का कोई मतलब नहीं है, कम डेटा तो करना नहीं है, ज़्यादा डेटा रखने का कोई मतलब नहीं है कि पूरा का पूरा डेटा ही दिखे। डेटा रखिए लेकिन केवल रेलिवेंट डेटा रखिए, इस बात को हमेशा याद रखिएगा, ठीक है। जुडिशियल रिफॉर्म्स के बारे में बात करें तो इंडिया जुडिशरी सिस्टम में किस रैंकिंग पर आता है, क्या है, रिफॉर्म्स की ज़रूरत क्या है, निगेटिव एस्पेक्ट ऑफ जुडिशरी क्या रहा है कि बैकलॉग केसेस कितने ज़्यादा बढ़ गए हैं, जस्टिस, एक्सेस ऑफ जस्टिस हर किसी, हर किसी के पास नहीं रहता, क्वालिटी ऑफ जजेस और उनके जजमेंट पे बहुत ज़्यादा सवाल उठे हैं, उठ रहे हैं, क्यों उठ रहे हैं, कैसे उठ रहे हैं, इस इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर अभी कितना काम करने की ज़रूरत है, अपॉइंटमेंट किस बेसिस पे होता है, कॉलेजियम सिस्टम है, एन जे ए सी है, तो किस तरीके से उसको आ, किस तरीके से उस, आ, उसमें क्या कमियां हैं और क्या पॉजिटिव एस्पेक्ट है, ठीक है। जुडिशियल रिफॉर्म, ये मीनिंग ऑफ जुडिशियल रिफॉर्म ये आप स्टार्टिंग के इंट्रोडक्शन पैसेज में लिख सकते हैं, या इंट्रोडक्शन पैसेज में कोई कॉन्स्टिट्यूशन का एक पर्टिकुलर पोर्शन उठा करके आप लिख सकते हैं कि व्हाट डज जुडिशियरी मीन्स और किस आर्टिकल के तहत में जुडिशरी आता है, ठीक है। वहाँ से आप इंट्रोडक्शन लेकर के कर सकते हैं। और फिर आपको, क्योंकि क्या है कि judiciary reform is, is must for a for a developing country, और इंडिया जैसी कंट्री के लिए जुडिशरी रिफॉर्म्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, जहाँ पर केसेस बहुत ज़्यादा पेंडिंग है, केसेस बहुत ज़्यादा पेंडिंग है और नंबर ऑफ जजेस बहुत कम है। तो इसके लिए क्या-क्या प्रावधान किए जा सकते हैं, किस तरीके से किए जा सकते हैं, इन सबको आपको ऐसे में एड्रेस करना है, ठीक है। ये यहाँ पर स्पेलिंग गलत है, मॉडर्नाइजेशन होगा, ठीक है। इंक्रीजिंग नंबर ऑफ जजेस एंड देन डिस्प्यूट कैसे रिजॉल्व किया जा सकता है, फास्ट ट्रैक कोर्ट्स का क्या उसमें योगदान रहेगा, और जजेस को कैसे कॉलेजियम सिस्टम वाला एन जे ए सी जैसा कि मैंने बताया, और सीनियर जजेस, इसको अंकल, अंकल सिंड्रोम भी कहा जाता है, ठीक है, जहाँ पर जो सीनियर मोस्ट जजेस होते हैं वो अपने ही जानने पहचानने वाले जज को रेकमेंड कर देते हैं कि ये मेरी कुर्सी पर बैठने लायक है या ये इस कुर्सी पर बैठने लायक है। सो जो कि अवॉइड होना चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर तरीके से टेक्नोलॉजी का भी यूज़ करके जो पेंडिंग केसेस हैं, जो बैकलॉग केसेस हैं, उसको जल्द से जल्द ख़त्म होना चाहिए, ठीक है। जुडिशियल अकाउंटेबिलिटी होगा यहाँ पर। सो अकाउंटेबिलिटी क्या है, ट्रांस, ट्रांसपेरेंसी कितनी है, राइट टू प्राइवेसी फॉर जजेस किस लिए है, पब्लिक स्क्रूटनी में किस तरीके से उनको लाया जा सकता है, और साथ में जुडिशियल एजुकेशन की क्या ज़रूरत है। उसके अलावा मैंने स्टार्टिंग बताया इंफ्रास्ट्रक्चर, अपॉइंटमेंट में डिले, प्रोसीजरल डिले और लैक ऑफ टेक्नोलॉजी की वजह से, जो कि ये सारे पॉइंट्स मैंने अभी कुछ देर पहले बताई दिए कि टेक्नोलॉजी का भी यूज़ किया ही जा सकता है। व्हाट कैन बी डन, आपका पूरा का पूरा फोकस किस पर रहेगा, what is going on and how it should be. पूरा फोकस आपका इस पर रहना चाहिए, हाउ इट शुड बी, क्या चल रहा है और कैसा होना चाहिए, ठीक है, और क्यों होना चाहिए, इसको भी आप बॉडी ऑफ एसे में ज़रूर लिखेंगे। याद रखिएगा कंक्लूजन पॉजिटिव नोट पर एंड होना चाहिए कि, कि yes, although the, although Indian, although India is a developing country, but it is moving, but it is moving towards a developed country at a very fast pace rate, at a very fast pace, ठीक है। And then you will talk about judiciary conclusion में कि because of, uh, India is now the highest populated, uh, country in the world, the need or the access of judiciary system to each and every individual with proper efficient and with proper uh, procedure, it should be, uh, like easy to access for all. ऐसे करके आप लोगों को कुछ पॉजिटिव नोट पर एंड करना पड़ेगा, ठीक है। आई होप आप लोगों को बात समझ में आई होगी। नहीं समझ में आई है तो मुझसे पूछ लीजिएगा, व्हाट्सएप करके मुझसे पूछ, पूछ लीजिएगा। और मैंने आप लोगों को तरीका बता दिया किस तरीके से आप लोगों को डेटा लेना है, ज़्यादा इधर उधर भागने की ज़रूरत नहीं है। जितना मैं पॉइंट बताऊं आप एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। मैं हर एक स्लाइड को इरेज कर दूं, यस, तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका। ओके, नाउ फिर इसका भी आप एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए if you want to. Then फिर, uh, private school and public school और ये सब का भी आप एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ऐसे भी आप सर्च कर सकते हैं, वरना डायरेक्टली आप upsc डाल करके 2024 ऐसे करके डाल करके आप वहाँ से प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है। चलिए फिर ये पूरा का पूरा पोर्शन आज का है। आज का मतलब आज आप लोगों को इतना कंप्लीट करना है, दो ऐसे करने हैं। letter writing में बहुत लोगों की परफेक्ट, प्रिसाइज में बहुत सारे लोग ने बहुत अच्छा किया, उसमें कोई उतना वो नहीं, बस एक फैक्टर है वर्ड का, नंबर ऑफ वर्ड्स का। नंबर ऑफ वर्ड्स अगर आप सही रखेंगे तो वो सही हो जाएगा। letter में बस फॉर्मेट का दिक्कत है, और एक और कि आप इंट्रोड्यूस नहीं करते हैं अपने आप को, ठीक है। इंट्रोड्यूस नहीं करना मतलब कि if you are writing to a general manager और if you are writing to a branch manager और if you are writing letter to a superintendent of police, introduce yourself that I am XYZ, I live in YZ, I, I live in, um, Alpha Beta Gamma, uh, village and I am facing this kind of problem these days. I would like to draw your attention towards the problem which I am facing or which my locality is facing these days. आपको इंट्रोड्यूस करना है अपने आप को प्रॉपरली, इस बात का बहुत बहुत ध्यान रखिएगा, ठीक है। अगर आप इसी INITIATIVE के साथ में जुड़ना चाहते हैं जहाँ पर आप लोग के essay को इवेल्युएट करता हूँ विद इन द सेम डेट, मेरी पूरी कोशिश यही रहती है और मैं करता भी हूँ। अगर आप इससे जुड़ना चाहते हैं सो यू कैन पे 199 और this is the UPI ID on this particular, और you can scan this particular QR code. For any queries you can ask this, ask on this number. And if you want to join this INITIATIVE and, and have you have paid this, uh, particular amount to this particular UPI, send a screenshot on this number so that I can add you to the official group of, uh, CSIR, uh, descriptive writing. ठीक है, कोई और दिक्कत, कोई और परेशानी हो, नहीं जुड़ना है 199 ग्रुप से, तब भी if you are facing any sort of difficulty, if you are facing any sort of problem, please let me know via your comments. जितना आप कमेंट करेंगे, आई विल, यू नो, मैं हर एक कमेंट का अक्सर जवाब देता हूँ, हर सारे कमेंट्स का जवाब देता हूँ। So your comments are very very useful for me, it is just like a feedback boost for me. ठीक है, मुझे पता लगता है कि मैं सही रास्ते पर हूँ या नहीं हूँ। आप INITIATIVE, आप इस INITIATIVE में और क्या चाहते हैं, what else you, you require, जितना आप बताएंगे उतना मेरे लिए अच्छा रहेगा। आप लोगों की ज़रूरत क्या है, आप लोगों को क्या लगता है कि और क्या कर सकता हूँ मैं और क्या किया जा सकता है इसके लिए, उसके बारे में भी प्लीज़ आप मुझे सजेस्ट करिए। I am open to every each and every suggestion, जितना पॉसिबल रहेगा उतना मैं करने को तैयार हूँ, बशर्ते आप लोग भी अपना पूरा 100% दें। ठीक है, सो, ये वीडियो पसंद आई सो प्लीज़ मेक श्योर करिए लाइक कर दीजिएगा, share it with your friends and family, and if you are new to my channel please make sure to subscribe this particular channel. ज़्यादा आप लोगों का टाइम वेस्ट नहीं करूँगा, चीज़ें मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, टॉपिक्स मैं आपको दे रहा हूँ। नहीं अगर, अगर आपसे नहीं हो पा रहा so please feel free to ask me any time, ठीक है। चलिए थैंक, थैंक यू। आप और अगर कोई पर्सनल क्वेरी है आप मुझे mechanicalvitamin@gmail.com पे मेल कर सकते हैं। अच्छे से पढ़ाई करिए, अच्छे से लिखिए, अपने, अ, राइटिंग स्किल को थोड़ा और इम्प्रूव करिए, essay को पूरा फ्लो में लाइए। Before giving to me just read the essay once. आप जब essay को पढ़ेंगे तो आपको खुद ही ऐसा रियलाइज होगा कि फ्लो नहीं है, कहीं पर कुछ तो गड़बड़ हो रही है। अगर ऐसा फील होता है सो करेक्ट करिए, क्योंकि आप, आपका इंट्यूशन उस पर्टिकुलर डायरेक्शन में वर्क कर रहा है, ठीक है। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ढेर सारा ख्याल रखिए, अच्छे से पढ़ाई करिए, अच्छे से essay letter एंड precis लिखिए। और कोई और डाउट, कोई और दिक्कत, कोई और परेशानी है सो प्लीज़ मेक श्योर करिए कमेंट करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat। Thank you so much for watching, have a very good day.